हेलो दोस्तों, Bina pyaj lahsun ki paneer ki sabji एक बार आप ज़रूर ट्राई करें। इसके लिए मैंने 200 ग्राम Paneer ले लिया है और इस Paneer को हम इस तरह से स्क्वायर शेप में हम काट लेंगे और इन Paneer को नमक और लाल मिर्च पाउडर के साथ थोड़ी देर के लिए मैरिनेट होने के लिए रख देंगे। एक पैन लेंगे, इसमें हम पाँच से छः इलायची, लौंग, दालचीनी और काली मिर्च लेंगे और इसे हम इस तरह से ड्राई रोस्ट करेंगे। एक से दो मिनट तक हमें इसे ड्राई रोस्ट करना है। उसके बाद एक कढ़ाई लेंगे और उसमें तेल डालेंगे और 10-12 काजू डालेंगे और इसको हमें ब्राउन होने तक इसे फ्राई करना है। ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, जब तक इसमें रंग आ जाए, ब्राउन हो जाए, तब तक हम इसको फ्राई करेंगे। देखिए, इसे हम अलग बर्तन में हम निकाल देंगे। उसके बाद ड्राई रोस्ट किए हुए गरम मसाले और इस काजू को हम मिक्सचर ग्राइंडर में बिना पानी डाले ही इसका एक पाउडर तैयार करना है। हमें इसमें पानी नहीं डालना है। देखिए, हमने इसका पाउडर तैयार कर लिया है काजू और गरम मसाले का। उसी कढ़ाई में तेल डालेंगे और इस मैरिनेट किए हुए Paneer को हम डाल देंगे और एक से दो मिनट तक इसे हमें फ्राई करना है। ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, नहीं तो हमारे Paneer जो है कड़े हो जाएँगे। देखिए, ये अच्छी तरह से फ्राई हो गए हैं। अब हमें इसको भी एक अलग बर्तन में निकाल देंगे। अब हम दूसरे प्रोसेस की ओर चलेंगे। यहाँ मैंने दो टमाटर लिया है, एक इंच अदरक का टुकड़ा और तीन हरी मिर्च लिए है और इसका भी हमें एक पेस्ट तैयार कर लेना है। देखिए, अब हम उसी कढ़ाई में थोड़ा सा और तेल डालेंगे, साबुत जीरा डालेंगे और एक सूखी लाल मिर्च डालेंगे और उसके बाद चौथाई चम्मच jeera powder डालेंगे, चौथाई चम्मच haldi powder डालेंगे, चौथाई चम्मच dhaniya powder डालेंगे और एक चम्मच भर कश्मीरी लाल मिर्च पानी, लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और उसके बाद एक कप भर इसमें हम पानी डालेंगे, नहीं तो हमारे सारे मसाले जल जाएँगे। और इसको तब तक उबालना है जब तक कि इसमें एक उबाल ना आ जाए। उसके बाद हमारे जो हमने पेस्ट तैयार किया था अदरक और टमाटर का, उसको भी इसमें मिला देंगे और धीरे-धीरे इस तरह से हम एक से दो मिनट तक इसको हम इस तरह से चलाएँगे। देखिए, इसमें उबाल आ चुकी है। उसके बाद जो हमने पाउडर तैयार किया था काजू और गरम मसालों का, उसको भी इसमें हम मिला देंगे और हम ज़रूरत के अनुसार अब हम इसमें हम पानी मिलाएँगे। देखिए, ये फ्राई हो गए हैं। अब हम इसमें हम जितना हमें ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से हम इसमें हम पानी मिला देंगे इस तरह से।
और स्वाद अनुसार हम इसमें नमक भी इस स्थिति में हम मिला देंगे। जब इसमें उबाल आ जाए अच्छी तरह से, तब हम फ्राई किए हुए हमारे जो Paneer हमने रखे थे उसको भी मिला देंगे और चार से पाँच मिनट तक हमें इसे, इसको पकाना है। देखिए इसमें इसका रंग देखिए, इसका रंग बहुत अच्छा आया है। अब ऊपर से हम गार्निश के लिए कोरिएंडर लीफ से इसको हम गार्निश करेंगे। दोस्तों, इस तरह से एक बार Paneer आप ज़रूर बनाइए Bina pyaj lahsun ke, आपको ज़रूर पसंद आएगी। मेरे चैनल को।